जय Hind students, welcome back again. This is Divyanshu Pandey. Indian Army ने जैग थर्टी सेकेंड एंट्री की नोटिफिकेशन रिलीज कर दी है और आज के सेशन में हम जानेंगे कि इन एंट्री से रिलेटेड इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशंस क्या-क्या हैं। शुरुआत करते हैं आज के इस क्लास की। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि Indian Army हर साल आपकी JAG Entry को लेकर आती है और इस बार जैग का थर्टी सेकेंड कोर्स की नोटिफिकेशन Indian Army ने रिलीज की है, जहां पर इस स्पेशल एंट्री के तहत जितने भी मेल और फीमेल लॉ GRADUATES हैं वो सभी Indian Army में एज अ ऑफिसर ज्वाइन कर पाएंगे और अपना करियर बना पाएंगे। तो इसकी नोटिफिकेशन जून 23 में आनी थी और इनका फॉर्म जो है आपका 21 जून 2023 से रजिस्ट्रेशन ओपन हो भी चुका है और इसकी लास्ट डेट 21 जुलाई 23 आपकी रहेगी, जहां पर जैग थर्टी सेकेंड जब का जो कोर्स है वो अप्रैल 2024 का है और आप सभी की ट्रेनिंग OTA चेन्नई गया में करवाई जाएगी। तो जितने भी अनमैरिड मेल और अनमैरिड फीमेल एस्पिरेंट्स हैं जिन्होंने लॉ अपना कंप्लीट किया हुआ है तो वो सभी इस JAG Entry के लिए आपका एलिजिबल रहेंगे। इंपॉर्टेंट डेट्स हम सबसे पहले देख लें तो इंपॉर्टेंट डेट्स में इसकी एप्लीकेशन डेट 22 जून से आपकी स्टार्ट कर दी गई है। इसकी जो एप्लीकेशन लास्ट डेट रहेगी वो 21 जुलाई रहेगी, यानी कि एक महीने का आपके पास समय है। फटाफट आप सभी इसके लिए अप्लाई कर लें। इसकी जो SSB डेट्स रहेंगी अक्टूबर नवंबर के बीच में आपकी शेड्यूल कर दी जाएंगे। इसका मेरिट लिस्ट मार्च अप्रैल तक आएगा और अप्रैल 2024 में आप सभी OTA चेन्नई को ज्वाइन कर लोगे इस कोर्स के लिए। साथ ही साथ टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज की बात कर लें तो टोटल इस बार इसमें 7 वैकेंसीज दी गई हैं, जिसमें 5 for male and 2 for female aspirants. पहले के जैसे इसमें जो है आपकी वैकेंसी रखी गई है। अगर हम एलिजिबिलिटी की बात करें तो सबसे पहले उसमें नेशनैलिटी आता है, तो सबसे पहले आपको भारत का ही नागरिक होना चाहिए। इसके अलावा a subject of Nepal, a person of Indian origin who has migrated from Pakistan, Burma, Sri Lanka, Eastern African countries of Kenya, Uganda, Republic of Tanzania, Zambia, Malawi, Zaire, Ethiopia, Vietnam. Okay, तो ये सभी चीजें हैं। Certificates of eligibility will however not be necessary in the case of candidate who are Gorkha subjects of Nepal. तो नेपालियों को तो जरूरत नहीं है, लेकिन जो अदर कंट्रीज जहां पर इतने उनके नाम मैंने आपको बताए हैं उनके लिए सर्टिफिकेट आपको भारत सरकार का जरूर चाहिए रहेगा। एज लिमिट की बात कर लें तो एज JAG Entry के लिए 21 टू 27 इयर्स होती है और इसकी डेट आपकी इस बार की जो कोर्स है उसकी DOB date of birth first of Jan 2024 से लेकर सेकेंड जैन 1997 के बीच में रहनी चाहिए, ना ही फर्स्ट जैन 24 के अगर हम इसको मेन डेट माने तो उससे पहले और ना ही आपका सेकेंड जन 1997 के बाद की। तो ये इसकी आपकी डेट रखी गई है जिससे कि आप अपनी तैयारी बेहतर कर पाओगे, क्योंकि जनवरी 2024 का कोर्स है और आपकी जो डीओबी होगी वो सेकेंड जन 1997 के पहले और फर्स्ट जन 2003 के बाद की नहीं होनी चाहिए। तो इसको आप याद कर लीजिए, क्योंकि एज एलिजिबिलिटी सबसे प्रायर आपकी कंडीशन मानी जाती है। वहीं पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन देख लें तो मिनिमम 55% मार्क्स एलएलबी डिग्री में आपका होना चाहिए। साथ ही साथ जो बार काउंसिल ऑफ इंडिया होता है वहां पर आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। साथ ही साथ जो आपका कॉलेज है वो बार काउंसिल से एफिलिएटेड होना चाहिए। अब इसका सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रहेगा, सबसे पहले आपको क्या करना है, join Indian army dot in की वेबसाइट पर जाकर आपको ऑफिशियल लॉगिन करना है, अपनी ईमेल आईडी बनाना है। अगर आपने पहले से ईमेल आईडी बनाई है तो काफ़ी अच्छा है। साथ ही साथ फिर आपको आपके एप्लीकेशन के थ्रू जो है सबसे पहले वो कट ऑफ निकाल के आपको सेलेक्ट करेंगे। जितने भी आपके सेलेक्टेड स्टूडेंट्स रहेंगे, जो शॉर्ट लिस्टेड रहेंगे, उनको सेंटर का अलॉटमेंट किया जाएगा। उसके बाद आपकी एसएसबी की डेट्स दी जाएंगी कि आपकी एसएसबी इस सेंटर पर इतने तारीख को है, आप जाओगे। अगर आप एसएसबी में रिकमेंडेड हो जाओगे और मेडिकली फिट होते हो तो आपकी ऑल इंडिया मेरिट लिस्ट बनेगी और वैकेंसी के हिसाब से जो है आपको उसमें इन कर लिया जाएगा। सर्विस ऑफ टेन्योर की बात कर ले तो इसमें फीमेल और मेल कैंडिडेट्स को रेगुलर आर्मी में 14 इयर्स के लिए Short Service Commission सबसे पहले दिया जाएगा, okay, for initial period of 10 years, और जिसको फर्दर 4 इयर्स आपका एक्सटेंड किया जा सकता है। अगर आप जो है उसको और भी आगे ले जाना चाहते हो तो आप परमानेंट कमीशन में जा सकते हो। तो यहाँ पर इन्होंने कहा हुआ है परमानेंट कमीशन आपको ग्रांट की जाएगी अगर आप सूटेबल पाए जाओगे और उसके लिए एलिजिबल रहोगे तभी। जितने भी एसएससी के ऑफिसर्स रहेंगे वो परमानेंट कमीशन पाएंगे, but otherwise considered fit and suitable will be given option to continue SSCO for a total period of 14 years. Mainly 14 years की ये सर्विस होती है। अगर आपकी जो सर्विस टेन्योर है काफी बेहतरीन है तो आपको परमानेंट के कमीशन पर आपका प्रमोशन दिया जाता है। ड्यूरेशन जो आपकी ट्रेनिंग की रहेगी वो 49 वीक्स की है, जो कि आपके तमिलनाडु चेन्नई में कंडक्ट करवाई जाएगी। और प्री कमीशन ट्रेनिंग ओटी के तहत जो है आपका मेरिट लिस्ट रहेगी, अवेलेबल वैकेंसीज और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के साथ ही आपको जो है स्पेसिफाइड ब्रांच में आपका डाल दिया जाएगा। साथ ही साथ इसमें कहा गया है कि जो भी आपके candidates post graduation diploma defence management study studies करेंगे, ठीक है, वो आपके प्री कमीशन को पास करेंगे और उनके लिए एक चांस रहेगा कि वो जो तमिलनाडु की मद्रास यूनिवर्सिटी है वहां से रिकॉग्नाइज होकर जो है अपने Indian Army करियर वो बना सकते हैं।
अब एप्लीकेशन अप्लाई कैसे करना है मैंने आपको बता ही दिया है। सबसे पहले आपको इस वेबसाइट पर विजिट करना है, वहां पर आपको रजिस्ट्रेशन करवाना है, अप्लाई ऑनलाइन करना है, ठीक है। आपका एप्लीकेशन देखा जाएगा, उसको आपको शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा, उसके आधार पर आपको जो है एसएसबी की डेट्स भेजी जाएंगी। SSB Interview की प्रिपरेशन SSBCrackExams के इंटरव्यू मास्टर ऑनलाइन कोर्स में इनरोल होकर जरूर करें, क्योंकि ये आपकी डायरेक्ट एंट्री है और एक सुनहरा भविष्य आप सभी भारतीय सेना में बना सकते हैं। इसके अलावा SSBCrackExams आप सभी एस्पिरेंट के लिए रिटर्न कोर्सेज भी लेकर आया है, जहां पर NDA, CDS, MNS, Territorial Army, AFCAT की तैयारी आप कर सकते हैं। वॉरियर टेन कोड का यूज करें, जिससे कि आपको टेन परसेंट का फ्लैट डिस्काउंट हमारे सभी कोर्सेज पे मिलता जाएगा। जय हिंद।
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और SSB Interview, NDA, CDS, AFCAT जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।